हेलो सो हाय गाइस, आज के एक नए वीडियो में आप सभी लोग का फिर से एक बार मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, मैं आज के इस वीडियो में आप सभी लोग को बताने वाला हूं कि आपके Samsung phone में display का colour black and white ho jata hai. तो फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, मैं आप सभी लोग को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। आप सभी लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आप सब वीडियो को अच्छे प्रोसेस से समझ पाओगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, आइए चलते हैं वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके Samsung phone में display का colour black and white ho jata hai. तो फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सेटिंग एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ से मैं सेटिंग एप्लीकेशन पर क्लिक कर दूंगा। अब जैसे ही सेटिंग एप्लीकेशन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि सेटिंग एप्लीकेशन ओपन हो चुका है और यहाँ पर आपके फ़ोन में बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है। अब जैसे ही नीचे की तरफ जाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको डिजिटल वेलबींग ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो फ्रेंड्स, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके फ़ोन में एक नया इंटरफेस ओपन हुआ और यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है। अब जैसे ही नीचे की तरफ जाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके फ़ोन में बेड टाइम मोड ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो फ्रेंड्स, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके फ़ोन में एक नया इंटरफेस ओपन हुआ और यहाँ पर आपको कई सारा ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको turn on as schedule option देखने को मिल रहा होगा। तो फ्रेंड्स, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, अब आपके फ़ोन में display का colour black and white नहीं होगा और आपके फ़ोन के display का कलर लाइट ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हम अपने फ़ोन के display के कलर को black and white होने से ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो आई हो पसंद तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।